नमस्कार प्रिय दर्शकों, हाजिर हूं मैं 21 November 2020 आज आपके पूरे दिन का हाल लेकर, यानी dainik rashifal लेकर। वार के स्वामी शनिदेव को नमन कर चलिए राशिफल का एक कार्यक्रम प्रारंभ करते हैं। बात करेंगे सबसे पहले आज के panchang की। आज शनिवार है, कार्तिक मास शुक्ल पक्ष की आज सप्तमी तिथि है और रात्रि में नौ बजकर के अड़तालीस मिनट तक और इसके पश्चात अष्टमी तिथि है। श्रवण नक्षत्र है प्रातःकाल नौ बजकर के चौवन मिनट तक और इसके पश्चात धनिष्ठा नक्षत्र है। वृद्धि योग गर करण है। बात हो गई panchang की। चंद्रमा आज मकर राशि में है और रात्रि में दस बजकर के छब्बीस मिनट तक और इसके पश्चात कुंभ राशि में प्रवेश कर जाएंगे और अभिजित मुहूर्त का समय दिन में ग्यारह बजकर के बाईस मिनट से दोपहर बारह बजकर के पांच मिनट तक का होगा। वहीं राहुकाल प्रातः नौ बजे से साढ़े दस बजे तक। जैसा कि आप सभी जानते हैं, कोई भी नया और शुभ कार्य जिस कार्य से चिरकाल तक लाभ लेना हो, ऐसे प्रत्येक कार्य को अभिजित मुहूर्त में प्रारंभ करना चाहिए। ये अभिजित मुहूर्त हरि को अति प्रिय है। राहु काल में कोई भी नया कार्य प्रारंभ नहीं करना चाहिए। आज प्रातः सूर्योदय से लेकर नौ बजकर के चौवन मिनट तक, जब तक कि श्रवण नक्षत्र है, सर्वार्थ सिद्धि योग है। तो कोई कार्य इत्यादि प्रारंभ करना हो, कोई कार्य करना हो, तो आप इस समय का, इस काल का लाभ उठा सकते हैं। प्रिय दर्शकों, गोचर में वैसे तो सदैव कोई ना कोई योग बनता ही रहता है, महत्वपूर्ण योग बनता रहता है चंद्रमा के संचरण के कारण। इस समय गोचर की स्थिति बेहद जबरदस्त है। ग्रहों का बलाबल बेहद जबरदस्त स्थिति में है, जहां एक योग बन रहा है अमला योग अथवा सफल अमल कीर्ति योग। इन दोनों ही नाम से इस योग को जाना जाता है।
ये दो प्रकार से बनता है, लग्न से और चंद्रमा से। ये योग अपने आप में बेहद श्रेष्ठ फल प्रदायक होता है। प्रत्येक राशि के जातकों के लिए गोचर में बनने वाला ये अमला योग क्या प्रभाव लेकर के आ रहा है, ये जानेंगे आज के राशिफल में। तो राशिफल की चर्चा करेंगे, लेकिन उससे पूर्व बात कर लेते हैं ग्रह स्थितियों की। राहु वृषभ राशि में संचरण कर रहे हैं, तो वहीं शुक्र और बुध युति बनाकर तुला राशि में, केतु और सूर्य युति बनाकर वृश्चिक राशि में संचरण कर रहे हैं, तो वहीं देवगुरु बृहस्पति शनिदेव के साथ और चंद्रमा के साथ युति बनाकर मकर राशि में और मंगल का संचरण मीन राशि में यथावत जारी है। तो यह है ग्रह स्थिति। इन्हीं ग्रह स्थितियों के आधार पर आज मैंने आपके पूरे दिन का हाल तैयार किया, यानी dainik rashifal तैयार किया है। वो नए दर्शक जो मेरे इस राशिफल के कार्यक्रम को आज पहली बार देख रहे हैं, उनके लिए बता दूं, यह राशिफल आपके जन्म राशि के आधार पर है। अगर आप अपने जन्म राशि के बारे में नहीं जानते तो फिर आप अपने प्रचलित नाम राशि के आधार पर इस राशिफल को देख सकते हैं। गोचर में इस समय देखा जाए तो गुरु शनि की युति अपने आप में अत्यंत श्रेष्ठ और शुक्र बुध की युति ये भी अपने आप में अत्यंत श्रेष्ठ, जहां शुक्र स्वगृही संचरण कर रहे हैं। तो अमला योग अथवा सफल अमल कीर्ति योग का निर्माण कैसे होता है? तो लग्न से दसवें घर में शुभ ग्रह बैठे हो या शुभ ग्रह हो तो अमला योग बनता है, अथवा चंद्रमा से दसम घर में शुभ ग्रह हो तो यह योग बनता है। और इस समय गोचर में ऐसी ही स्थिति है, शुक्र और बुध ये दोनों ग्रह एक साथ और चंद्रमा से दशमस्थ हैं। ये अमला योग अपने आप में बेहद श्रेष्ठ। अगर आप व्यापारी हैं तो व्यापार के क्षेत्र में लाभ दिलाने वाला, नौकरी पेशा लोगों के लिए भी बहुत बढ़िया माना जाता है। और कोई नया कार्य इत्यादि प्रारंभ करने के लिए, व्यापार इत्यादि प्रारंभ करने के लिए तो कहना ही नहीं, गोचर में अगर सफल अमल कीर्ति योग बना हुआ हो तो बेहद श्रेष्ठ और खास होगा। चलिए जान लेते हैं प्रत्येक राशि के जातकों के लिए ये अमला योग क्या प्रभाव लेकर के आ रहा है। बात करेंगे राशियों के क्रम में। पहली राशि मेष राशि के जातकों के लिए देखा जाए तो गोचर कुंडली में चंद्रमा आज भी दशम भाव में संचरण कर रहे हैं। गुरु, चंद्रमा और शनि ये तीनों ग्रह युति बनाकर संचरण कर रहे हैं। गज केसरी योग का प्रभाव आपको आपकी राशि से दशम भाव में मिल रहा है, तो वहीं सप्तम भाव में अमला योग का प्रभाव चंद्रमा के कारण आपको मिल रहा है। अपने करियर पर पूरा पूरा ध्यान दीजिए, यह आपके लिए बढ़िया रहने वाला है। करियर में छलांग मारने का एक बहुत बढ़िया समय आपको मिल रहा है, मजबूती मिलेगी। वैसे तो सप्ताह का आखिरी दिन शनिवार का दिन और नौकरी इत्यादि के क्षेत्र में जो लोग हैं उनके लिए तो आखिरी दिन ही ये होता है। फिर भी देखा जाए तो कुछ बड़ा करना चाहते हैं आप कर सकते हैं। जमीन जायदाद से संबंधित कोई कार्य करना चाहते हैं तो आज कर सकते हैं। किसी भी तरह के जमीन इत्यादि अचल संपत्ति की खरीद या बिक्री करना चाहते हैं तो आप कर सकते हैं। दोनों ही मामले में आपको लाभ होगा। आज सबसे ज्यादा मेष राशि के व्यापारियों को फायदा मिलने वाला है। व्यापार में जबरदस्त स्थिति बनेगी। बातचीत से आप किसी भी तरह के उलझे मामले को आसानी से सुलझा लेंगे, उसका समाधान निकाल लेंगे। और नौकरी पेशा लोगों के लिए भी दिन बढ़िया दिखाई पड़ रहा है। जहां रुके हुए आपके काम बनेंगे, वहीं आपका व्यक्तित्व बड़ा ही आज भव्य होता हुआ दिखाई पड़ रहा है। कार्यक्षेत्र हो, व्यापारिक क्षेत्र हो, समाज में हर जगह मान सम्मान पद प्रतिष्ठा आपको प्राप्त होने वाला है। अपनी वाणी से आप अपने सारे काम बेहद आसानी से बना ले जाएंगे। रुका हुआ पैसा वापस मिलने वाला है। और आपको एक ही बात का ख्याल रखना है कि आज का काम आज ही कर डालिए, कल पर मत डालिए, मत टालिए। प्रातःकाल नौ बजकर के चौवन मिनट के बाद चंद्रमा धनिष्ठा नक्षत्र में प्रवेश कर जाएंगे और धनिष्ठा नक्षत्र में प्रवेश करते ही वो मंगल के नक्षत्र में होंगे। सो जितना अधिक से अधिक हो सके पुरुषार्थ करिए। हाँ, जीवन साथी से थोड़ा वैचारिक मतभेद हो सकता है, इस बात की संभावना है, संभल करके रहिए। बोलने से पहले तोल लीजिए, सोच समझ करके बोलिए, वाणी पर अपने संयम रखिए। जीवन साथी के साथ संबंध में विद्यार्थी आज पूरी तरह से सफल रहने वाले हैं। प्रेम संबंध के लिए दिन बेहद ठीक ठाक, कहीं कोई दिक्कत नहीं। प्रेम संबंध को अगर वैवाहिक संबंध में तब्दील करना चाहते हैं तो पेरेंट्स से बात करना आज आपके लिए बहुत बढ़िया होगा। सेहत में कहीं कोई सावधान समस्या नहीं, सेहत को लेकर के कोई चिंता मत करिए। कोई परेशानी रही भी थी सेहत को लेकर के वो दूर हो जाएगी। देवी सूक्त का पाठ आज आपको करना चाहिए। लकी अंक आपके लिए आज तीन और लकी कलर आपके लिए आज ब्राउन है। बात वृषभ की कर लेते हैं। वृषभ राशि के जातकों के लिए यह गोचर और इस गोचर में चंद्रमा भाग्यभाव में गुरु शनि और चंद्रमा ये तीनों ग्रह युति बनाकर संचरण कर रहे हैं और सफल अमल कीर्ति योग, अमला योग का प्रभाव आपके षष्ठम भाव से मिल रहा है। बस एक बात का ख्याल रखिए, आपकी चारित्रिक मजबूती ही आपके सुरक्षा की गारंटी है। मित्रता ठीक, लेकिन मित्र, मित्रों के साथ किसी भी गलत कार्य में, गैर कानूनी कार्य में संलिप्त मत होइएगा, नहीं तो किसी मुश्किल में आज आप फंस जाएंगे। वैसे तो आपका आत्मविश्वास चरम पर रहने वाला है, इसमें कहीं कोई संशय नहीं। मन भी आज आपका बेहद सक्रिय रहेगा, परंतु फिजूल खर्ची से बचना होगा, दिखावे से बचिए। खान पान पर खर्च करना ठीक है, लेकिन गलत खाद्य पदार्थ, मद्यपान इत्यादि करना, इनसे दूरी बनाइए। नौकरी पेशा लोगों के लिए बता दूं, कार्यक्षेत्र में प्रगति के दृष्टिकोण से दिन बहुत बढ़िया है। और वहीं जो लोग बैंकिंग इत्यादि के फील्ड में जो विद्यार्थी तैयारी कर रहे हैं, उनके लिए आज का दिन बहुत खास, बहुत बढ़िया हो बनने वाला है। भाग्य का साथ आपको मिल रहा है। पैसों के मामले में अगर कोई रुकावट आ रही थी वो खत्म हो जाएगी। रुके हुए कार्य आसानी से बनने वाले हैं और व्यापारियों के लिए भी आज का दिन बहुत बढ़िया है। आर्थिक पक्ष आज आपका मजबूत रहेगा।
कार्यस्थल पर अपनी बात से आज सबको आप सहमत कर सकते हैं, तो किसी बात पर अगर बॉस से अनबन चल रही है, बॉस आपकी बात से सहमत नहीं है, आज सहमत कराने का प्रयत्न करिए। जीवन साथी के साथ शांति और तालमेल बिठाने की कोशिश करिए ताकि घर का माहौल बहुत बढ़िया हो। और प्यार का इजहार करने के लिए आज का दिन बेहद खास बहुत बढ़िया दिखाई पड़ रहा है। अगर आप नहीं करते तो सामने से ही पहल होने की संभावना है। और विद्यार्थियों के लिए मिला जुला फल देने वाला है दिन। हालांकि मैं एक बात बता दूं कि वो विद्यार्थी जो मैनेजमेंट फील्ड से जुड़े हुए हैं उनके लिए बहुत बढ़िया है दिन, कोई अच्छी सूचना मिलने वाली है। बस मेहनत आप अपनी जारी रखिए। सेहत ठीक, सेहत में कहीं कोई परेशानी नहीं, परंतु अगर आप शुगर के रोगी हैं तो जरा सावधान रहिएगा। अगर आपको यूरिन से संबंधित परेशानी है तो ये परेशानी बढ़ सकती है, सावधानी रखिएगा। लकी अंक आपके लिए आज दो, लकी कलर है आपके लिए आज सफेद है। और बात मिथुन की कर लें तो मिथुन राशि के जातकों को आज आप अपने आप को जरा सतर्क और सावधान रहना चाहिए। प्यार का इजहार करने वाले हैं तो मत करिए। प्रेम संबंध में मतभेद की संभावना और ज्यादा आपने जिद की किसी भी मामले में किसी भी तरह की जिद, तो प्रेम संबंध आज टूटेगा। पेट से संबंधित समस्याओं के योग बन रहे हैं, सो जरा खान पान का ध्यान रखिए और मद्यपान मांसाहार से बिल्कुल दूरी बना करके रखिएगा। तामस भोजन आज आपको बिल्कुल नहीं करना चाहिए। अगर चाहते हैं कि परेशानियां कम हो जाए तो सबके साथ मिलजुल करके अच्छे से रहिए। किसी के ऊपर आज दबाव नहीं डालना, जबरदस्ती अपनी बात मनवाने की कोशिश नहीं करनी है। अपने परिवार के संबंधों को महत्व दीजिए, पारिवारिक संबंधों को महत्व दीजिए और मदद करिए सबकी खुले दिल से। वक्त आएगा, जरूरत पड़ेगी तो आपको भी मदद मिलती चली जाएगी। कार्यस्थल पर अधिकारियों की मदद न मिल पाने के कारण आज आप थोड़े हताश व निराश होंगे, लेकिन वहीं कहीं से आकस्मिक लाभ भी होने वाला है, परंतु कोई गैर कानूनी काम करके लाभ मत कमाइएगा, फंस सकते हैं। व्यापारियों के लिए दिन बहुत बढ़िया नहीं दिखाई पड़ता, धन लाभ में थोड़ी कमी रहेगी। झूठ बोलने से आज बचना है और आज स्त्री जाति का सम्मान विशेष रूप से करिए अगर आप पुरुष हैं। अविवाहित लोगों को बता दूं, विवाह का प्रस्ताव मिलेगा परंतु उस पर विचार करना होगा। और प्रेम संबंध में पूरे दिन उतार चढ़ाव भरा रहने वाला है। हो सकता है आप प्रेमी के शक का शिकार हो जाएं या अपने प्रेमी पर शक कर बैठें। विद्यार्थियों को मेहनत से सफलता मिलेगी, हालांकि बहुत सफल होने का दिन नहीं है। पुराने रोगों से सावधान रहिएगा और कोई पुरानी परेशानी इत्यादि थी तो बेहद सतर्कता और सावधानी की आवश्यकता है। और आज किसी गरीब को खाद्यान्न दीजिए, खाने पीने से संबंधित चीज किसी गरीब को दीजिए या कहीं बिठा करके उसको खिलाइए, इससे आपको फायदा मिलेगा। लकी अंक आपके लिए चार, लकी कलर आपके लिए आज पीला है। और कर्क की बात कर लेते हैं। कर्क राशि के जातकों के लिए आज दिन बहुत बढ़िया है। जहां गोचर कुंडली में आपको मालव्य योग का, शश योग का, गज केसरी योग का, वहीं सफल अमल कीर्ति योग का लाभ मिल रहा है। दिन बेहद फायदेमंद साबित होने वाला है। आपका व्यक्तित्व बड़ा ही भव्य और जबरदस्त होने वाला है। कार्यों में देरी से उकताइएगा मत और अपने स्वभाव से जरा बाज आइए, आलस्य से बचिए। बड़ा कदम उठाने के लिए दिन बेहद सहयोगी है आपके लिए। बड़ा कदम उठाइए, ये सही समय है बड़ा कदम उठाने के लिए। और कार्यस्थल पर काम थोड़ा ज्यादा होगा, लेकिन हर मामले में आपको सफलता मिलेगी। मेहनत से मत बचिएगा, मेहनत है आज। नया वाहन इत्यादि खरीदने का मन बना रहे हैं, खरीदिए। व्यापारी हैं तो व्यापार में आपको लाभ मिलेगा। आज कुछ बड़े लोगों से मुलाकात होगी, बड़े व्यापारियों से मुलाकात होगी और व्यापार में जबरदस्त विकास होने वाला है, ख्याति बढ़ने वाली है। मिला जुला करके व्यापारिक दृष्टिकोण से भी आज का दिन आपके लिए बहुत बढ़िया है। नया अवसर आपको मिलने लगेगा अथवा नया अवसर नजर आएगा, या तो नया अवसर मिल जाए या नया अवसर कहां से मिल सकता है ऐसा नजर आपको आएगा। आमदनी में आपकी वृद्धि होने वाली है। पैसों के मामले में आज आपको विवाद करने की कोई आवश्यकता नहीं। धनागमन की स्थिति बहुत अच्छी बनने वाली है। मन में भावनाएं बहुत ज्यादा उत्पन्न होंगी, परंतु इसे किसी से भी बताइए मत, व्यक्त मत करिए। दाम्पत्य जीवन पूरी तरह से सुखमय। हां, जीवन साथी की सेहत को लेकर के आज जरूर आप चिंतित होंगे और प्रेम संबंध में कोई निर्णय लेने से आज आपको बचना चाहिए। प्रेम संबंध के लिए दिन बहुत बढ़िया नहीं है। अगर किसी मामले में प्रेमी पर शक करते हैं आप या शक हो भी गया है, तब भी मिलकर प्रेमी से सुलझाने का प्रयत्न करिए और आज प्रेम संबंध के मामले में कोई बड़ा निर्णय मत लीजिएगा। विद्यार्थी ज्यादा मेहनत के बावजूद वो सफलता हासिल नहीं कर सकेंगे जिनकी अपेक्षा थी। परेशानी थोड़ी सी रहेगी, कोई बात नहीं, घबराइए मत, हिम्मत बनाए रखिए। शिक्षा का क्षेत्र आगे चल करके बढ़िया हो जाएगा। और आज सेहत में मामूली थोड़ी परेशानी हो सकती है। पिता की सेहत का विशेष रूप से ख्याल रखिएगा, जीवन साथी की सेहत का ख्याल रखिएगा। आज लकी अंक आपके लिए एक है और लकी कलर आपके लिए स्काई ब्लू। और ओम गंगणपतये नमः इस मंत्र का आप 21 बार जप कर लीजिएगा और तभी घर से बाहर जाइएगा, काम आपके सारे बनेंगे। सिंह की अगर हम बात कर लें तो सिंह राशि के जातकों के लिए आज का दिन बेहद अलग और सारे काम आपके अच्छे ढंग से एक एक करके होते जाएंगे, लेकिन हर कार्य में बाधा, मेहनत की अधिकता होगी, महत्वाकांक्षा आपकी ज्यादा, तो हर कार्य में बाधा उत्पन्न होगा और बाधा के बाद ही सारे काम बनने वाले हैं। हां, ऋण लेने के लिए प्रयत्नशील थे तो समझ लीजिए सफलता आपको मिलने ही वाली है। और कार्यस्थल पर जिम्मेवारियों से भागेंगे, जिम्मेवारियां और बढ़ेंगी, परेशानियों से भागेंगे, परेशानियां और बढ़ेंगी।
आज कार्यक्षेत्र में शत्रु आपका कुछ भी नहीं कर पाएंगे। हां, शत्रुओं की संख्या थोड़ी बढ़ेगी, आपसे जलन करने वाले, आपको नुकसान पहुंचाने वाले बढ़ चढ़ करके आगे आएंगे, बिगाड़ कुछ नहीं पाएंगे। व्यापारियों को जरा सावधान और सतर्क रहना चाहिए। व्यापार में किसी भी प्रकार के प्रतिस्पर्धा में मत पड़िए, शांति के साथ व्यापार करिए। और अनचाहा खर्च आज आपको परेशान कर सकता है, किसी को उधार देना ठीक नहीं है। लव पार्टनर पर आपका खर्च होने वाला है और अधिक खर्च होने वाला है। हालांकि संबंध लव पार्टनर के साथ और ज्यादा मधुर बनने वाले हैं। विद्यार्थियों को सफलता मिलेगी, कहीं कोई दिक्कत नहीं, जरूरत पड़ने पर आपको सहयोग भी मिलेगा। और पेट से संबंधित परेशानियां हो सकती हैं, जरा खान पान का ध्यान रखिएगा, पेट से संबंधित परेशानियों के योग बन रहे हैं। आज बजरंग बाण का पाठ आपके लिए लाभदायी होगा। लकी अंक आपके लिए आज तीन, लकी कलर आपके लिए आज सफेद है। और कन्या राशि के जातकों के लिए देखा जाए तो आज का दिन बेहद खास, बहुत बढ़िया। किसी भी तरह के कला के फील्ड से जुड़े हुए हैं, विशेषकर गायन इत्यादि के क्षेत्र से, तो आपकी ख्याति बढ़ने वाली है, सफलता आपकी जबरदस्त बढ़ने वाली है। धन लाभ मान सम्मान सब कुछ आपको बढ़ चढ़ करके मिलने वाला है। गोचर कुंडली में देखा जाए तो गुरु शनि की युति का संबंध पंचम में, तो वहीं असफल अमल कीर्ति योग का प्रभाव आपको मिल रहा है। गज केसरी योग का प्रभाव सभी तरह से आपको फायदा देने वाला है। अचानक बिना विचारे कोई निर्णय मत लीजिएगा और पूर्व में किसी से वादा कर रखा है तो आज वो वादा पूर्ण कर दीजिएगा। संतान से सहयोग, संतान की ओर से खुशखबरी, संतान की सफलता अथवा कुटुंब में कोई नया मेहमान, ऐसी कोई खुशखबरी आपको प्राप्त होने वाली है। आज आपकी सभी योजनाएं सफल होंगी, बस आलस्य से बचना है। न तो चिकनी चुपड़ी बोलना और न चिकनी चुपड़ी बातों में आना है, दोनों ही बातों का ख्याल रखिए। मद्यपान से दूरी बना करके आज आपको रखना है। और कार्यस्थल पर दिन बहुत बढ़िया रहेगा, लेकिन विपरीत का अपमान मत करिएगा, विपरीत के प्रति अभद्र भाषा का प्रयोग मत करिएगा। व्यापारियों को लाभ होने का योग बन रहा है, व्यापार से संबंधित बड़ी योजनाएं बनेंगी। बिना सोचे समझे किसी से वादा नहीं करना, अन्यथा फंसना निश्चित समझिए। प्रेम संबंध में वैचारिक मतभेद की संभावना साफ-साफ दिखाई पड़ रही है। गुस्से पर अगर आपने कंट्रोल नहीं रखा तो बात बिगड़ जाएगी। विद्यार्थियों को आज मेहनत थोड़ी ज्यादा करनी पड़ेगी सफलता के लिए, और वहीं थकान और आलस्य है कि मेहनत जिसके कारण हो नहीं पाएगा। तो वहीं गले में दर्द की शिकायत अथवा मुंह में छाले पड़ जाएं या जल जाए, ऐसी कोई समस्या आपको हो सकती है। सो जरा गर्म खाने से बचिए, खान पान का ध्यान रखिए। और आज मां भगवती जगत जननी जगदम्बा को लाल पुष्प की माला अर्पित करिए। लकी अंक आपके लिए तीन, लकी कलर आपके लिए आज सफेद है। बात तुला की कर लेते हैं। तुला राशि के जातकों के लिए बेहद खास, बहुत बढ़िया है दिन। अगर अपनी वाणी पर आपने नियंत्रण रख लिया, कड़वा बोलने से बच गए, तो आप समझ लीजिए कि हर क्षेत्र में आप सफल रहने वाले हैं। खुद पर नियंत्रण बना करके एक बार आपने जो ठान ली अपने मन पर नियंत्रण बनाइए और फिर जो मन में आए करिए, सफलता हर क्षेत्र में मिलने वाली है। रोजमर्रा के सारे काम पूरे होने वाले हैं। परिवार का माहौल भी बहुत बढ़िया रहेगा, घर का माहौल बहुत बढ़िया रहेगा, आपके एक एक काम सभी बनने वाले हैं। सरकारी नौकरी में है, जबरदस्त है दिन, या प्राइवेट सेक्टर में है, बहुत बढ़िया है दिन। नौकरी चली गई है, नई नौकरी आपको मिलने वाली है। कोई भी कार्य करने वाले हैं, किसी भी कार्य के लिए पहल करने वाले हैं, आप बस कदम आगे बढ़ाइए, लोग आपके साथ जुड़ते चले जाएंगे। जरूरत पड़ने पर आपको सहयोग और सलाह सब कुछ मिलता रहेगा। परिवार के सदस्यों से भी आपको सहयोग मिलेगा। नौकरी पेशा लोगों के लिए दिन बढ़िया और व्यापारियों के लिए अत्यंत शुभ है दिन। कार्य में आ रही विलंब की स्थिति से घबराइएगा मत, धैर्य बना करके रखिएगा और अपने काम करते चले जाइए, आगे बढ़ते चले जाइए, काम खुद ब खुद सब होंगे। निवेश करने के लिए दिन ठीक है, परंतु व्यापार में निवेश करने से पहले विचार कर लीजिए कहां, कितना और कैसा निवेश करना है। आज कोई भी आपको कुछ कहता है, विशेषकर घर का सदस्य, तो उनकी बात को काटिए मत, उनकी बात को मानने का प्रयत्न करिए। राजनीति से जुड़े हुए हैं, बहुत बढ़िया दिन दिखाई पड़ रहा है, जबरदस्त सफलता और प्रेम संबंध के लिए भी दिन आज का ठीक है। हालांकि थोड़ा उतार चढ़ाव होगा, तू तू मैं मैं थोड़ी होगी, लेकिन बाद में बिल्कुल बहुत बढ़िया प्यार का इजहार करने के लिए दिन बहुत बढ़िया है। और विद्यार्थियों को आज मेहनत से नहीं चूकना चाहिए, जबरदस्त सफलता। दाम्पत्य जीवन बेहद सुखद। और अगर आप पेट के रोगी अथवा ब्लड प्रेशर से संबंधित रोगी हैं तो आज आपको विशेष परेशान होना पड़ सकता है, सावधान रहिए। पूर्व में लगा हुआ कहीं चोट इत्यादि, उसमें दर्द बढ़ने की संभावना या पूर्व के किसी दुर्घटना वाली स्थिति जहां चोट चपेट लग गई हो वहीं से संबंधित कोई परेशानी बनने की संभावना है, सो जरा सावधान रहिए। और आज भोलेनाथ को जाकर के दूध अर्पित करिए। लकी अंक आपके लिए आज तीन, लकी कलर आपके लिए आज हरा है। वृश्चिक की बात कर लेते हैं। वृश्चिक राशि के जातकों के लिए आज का दिन क्या लेकर के आ रहा है? हिम्मत बनाए रखनी है आपको, सफलता तो मिलेगी परंतु पुरुषार्थ से, परिश्रम से। आज आय से ज्यादा व्यय की स्थिति बनेगी, हर कार्य में मेहनत होगा, हालांकि भाग्य का साथ मिल रहा है। परिश्रम आज आपके लिए बेहद जरूरी है, इस बात का ध्यान रखिए। प्रातःकाल नौ बजकर के चौवन मिनट के बाद चंद्रमा धनिष्ठा नक्षत्र में प्रवेश कर जाएंगे और यह मंगल का नक्षत्र है। आपके सहयोग से औरों का काम होने वाला है, आपके समर्थन से औरों का काम होने वाला है, तो आप इसी से समझ सकते हैं अपनी उपयोगिता। आपको भी सहयोग मिलेगा, काम सारे बनेंगे, जरूरत पड़ने पर कोई बड़ी जिम्मेवारी भी आज आपको मिलेगी। बस सबके साथ संबंध अपना मधुर बना करके रखिएगा। पूरे दिन विपरीत से आपको सहयोग भी मिलता रहेगा, समर्थन भी मिलता रहेगा। यात्रा की योजना आपने बना रखी है, जरूर यात्रा करिए, परंतु फिजूल खर्च से बचिए। व्यापारियों को बड़ा फायदा होने वाला है, बड़ा लाभ मिलने वाला है। आर्थिक स्थिति आपकी मजबूत दिखाई पड़ रही है। बस अपनी योजना, अपनी राज की बात किसी से बताइएगा मत।
अपने जबान पर, मुंह पर आपने आज कंट्रोल रख लिया, खाने पीने के मामले में भी और बोलने के मामले में भी अपनी असहनशीलता को आज जरा कंट्रोल में रखा तो समझ लीजिए कि किसी भी मामले में समस्या जहां आएगी, उतार चढ़ाव की स्थिति बनेगी, हर समस्या को आप पार करके आगे चलते चले जाएंगे। विद्यार्थियों को आज अधिक मेहनत करनी पड़ेगी तब जाकर के सफलता। और सेहत के मामले में परेशानी है, किसी न किसी पुरानी एलर्जी से आपको परेशान होना पड़ सकता है, तो सेहत का ख्याल रखिएगा, व्यय पर नियंत्रण रखिएगा और भोलेनाथ के मंदिर में जाकर के भोलेनाथ के ऊपर आज बिल्वपत्र अर्पित करिए। लकी अंक आपके लिए एक, लकी कलर आपके लिए आज हरा है। बात कर लेते हैं धनुराशि की। धनुराशि के जातकों के लिए आज का दिन क्या लेकर के आ रहा है। बेहद खास, बहुत बढ़िया है दिन। लाभ की जबरदस्त स्थिति बनी बनी हुई है। धन संचयन के लिए दिन बहुत बढ़िया। किसी भी क्षेत्र में पहल करने के दृष्टिकोण से बहुत बढ़िया है दिन, सफलता मिलेगी। कोई बड़ा कदम उठाने के बारे में सोच रहे हैं, जरूर सोचिए। गोचर कुंडली में जहां गज केसरी योग का लाभ, तो वहीं सफल अमल कीर्ति योग का लाभ भी आपको मिल रहा है। शुक्र और बुध की युति लाभ भाव में जबरदस्त लाभ की स्थिति बनी हुई है। अपने वाणी पर नियंत्रण रखते हुए जहां भी जैसा बोलेंगे ऐसा हो नहीं सकता कि आज आप सबको मंत्र मुग्ध न कर लें। किसी भी तरह की कठिनाई या समस्या से आप जूझ रहे हैं, वो समस्या खत्म होने वाली है। एकाग्रता आपकी बढ़ने वाली है। हर मामले में जबरदस्त सफलता। हालांकि ये एकाग्रता विद्यार्थियों की नहीं बढ़ रही है, विशेषकर अगर आप मैनेजमेंट फील्ड के विद्यार्थी हैं तो कहीं ना कहीं आपकी एकाग्रता में यहां कमी दिखाई पड़ रही है। तो आपको एकाग्र विशेष रूप से होना चाहिए, तभी सफल होंगे। नया वाहन खरीदने की योजना बना रहे हैं, खरीद सकते हैं। नौकरी पेशा व्यापारी वर्ग दोनों के लिए दिन अनुकूल दिखाई पड़ रहा है। व्यापार में लाभ होने वाला है। वहीं अगर आप कमीशन से क्षेत्र, कमीशन के क्षेत्र में जुड़े हुए हैं तो किसी बड़ी डील की संभावना है, बड़ा लाभ आपको मिलेगा। बिना सोचे समझे आज नहीं बोलना है, वाणी पर अपने संयम रखना है, सब कुछ बढ़िया होगा। दाम्पत्य जीवन सुखमय, प्रेमियों के लिए बहुत बढ़िया दिन। प्यार का इजहार कर सकते हैं, लेकिन प्रेम के क्षेत्र में है, प्रेम संबंध में है तो शक का शिकार भी आज आप हो सकते हैं अपने प्रेमी के। विद्यार्थियों को पुनः आगाह कर देना चाहता हूं, विशेषकर अगर आप मैनेजमेंट फील्ड के विद्यार्थी हैं तो आज मन आपका भटकाव में रहेगा, पढ़ाई बहुत अच्छी नहीं हो सकेगी। सेहत के मामले में आलस्य की स्थिति बनी हुई है। आज केसर का तिलक अपने माथे पर लगाइए। लकी अंक आपके लिए तीन, लकी कलर आपके लिए आज पिंक है। और बात मकर की कर लेते हैं। मकर राशि के जातकों के लिए आज का दिन क्या लेकर के आ रहा है। सोच समझ करके हर कार्य करिए, बिना सोचे समझे कोई भी कार्य करेंगे मुश्किल में पड़ेंगे। किस्मत का साथ मिल रहा है, हर कार्य समय से पूरा होने वाला है। गोचर कुंडली में देखा जाए तो गज केसरी शश मालव्य और सफल अमल कीर्ति योग का लाभ आपको मिल रहा है। गोचर कुंडली में मंगल पराक्रम भाव में संचरण कर रहे हैं आपकी राशि से। हर मामले में दिन बहुत बढ़िया। कार्य विलंबित अवश्य होगा, परंतु धैर्य बना करके रखना है।
अगर पुरुष हैं तो किसी भी तरह से महिला मित्र इत्यादि का अपमान करना, कार्यस्थल पर विपरीत का अपमान करना, अभद्र भाषा का प्रयोग करना आपको मुश्किल में डालेगा। इसके अलावा कहीं कोई परेशानी नहीं। लाभ की स्थिति जबरदस्त बनी हुई है। परिवार का सहयोग मिलेगा। नौकरी पेशा लोगों के लिए दिन बेहद अनुकूल, पदोन्नति और लाभ के योग बन रहे हैं। हर तरह से दिन बढ़िया। पुराने दोस्त से आज आपकी मुलाकात और पुराने दोस्त से कोई ऐसी जानकारी मिल सकती है जो आपके लिए फायदेमंद हो। व्यापारियों के लिए दिन शुभ, निवेश करना पूरी तरह से लाभदायी। बहस और विवाद से आज आपको दूर रहना है। आज के दिन को केवल और केवल अपने हित में इस्तेमाल करिए। प्रेम संबंध के लिए दिन बढ़िया। जीवन साथी से आज आपको प्रेम मिलेगा। दाम्पत्य जीवन में मधुरता आएगी। दाम्पत्य जीवन सुखद। विद्यार्थियों के लिए दिन बहुत बढ़िया। जरूरत पड़ने पर सहयोग मिलेगा और कमर दर्द की शिकायत इत्यादि से जूझ रहे थे तो आपको मुक्ति मिलने वाली है। आज संकटनाशन गणेश स्तोत्र का पाठ आपके लिए बढ़िया रहेगा। लकी अंक आपके लिए सात, लकी कलर आपके लिए आज पीला है। और बात कुंभ की कर लें तो आज सावधान होकर के आगे बढ़िए, बढ़िया है दिन। वैसे तो सफल अमल कीर्ति योग का लाभ आपको मिल रहा है, भाग्य भाव से मिल रहा है, परंतु व्ययाधिक्य के कारण थोड़ी परेशानी होगी। हर कार्य में आ रही बाधा और विघ्न, वाणी पर नियंत्रण न रख पाने के कारण थोड़ी परेशानी और बेवजह के विवाद से आप थोड़े मुश्किल में पड़ेंगे। कार्यस्थल पर दिए गए आपके सुझावों का सम्मान होगा। किसी से किसी भी प्रकार का विवाद मत करिएगा और जो आपके अधीनस्थ हैं उनका भरपूर सहयोग करिएगा। अगर चाहते हैं कि आपको सफलता मिले तो अपने अधीनस्थों के पक्ष में बोलिए, उनकी बात को उठाइए। अगर उनकी, उनको कहीं नुकसान हो रहा है उनका सहयोग करिए। किसी भी मामले में आक्रामक मत होइए। खर्च में वृद्धि के योग हैं और यात्रा आपके लिए बेहद लाभदायी हो, मैं ऐसा नहीं कह सकता, सो यात्रा से बचिए। हालांकि व्यापारियों के लिए बता दूं, व्यापार में लाभदायी है दिन, लाभ मिलेगा। तो वहीं सरकारी नौकरी में है तो बहुत बढ़िया है दिन, जबरदस्त है दिन। नौकरी में अगर कोई परेशानी आ गई थी, कोई उच्चाधिकारी आपसे रुष्ट व नाराज हो गया था, तो आज उससे बातचीत करना, उसको मनाना बहुत बढ़िया है दिन। अगर जुगाड़ से कोई काम आपका बनने वाला था जो बहुत दिनों से नहीं बन पा रहा था, आज वो बनेगा। और किसी को उधार देने वाले थे तो आज भूल कर भी मत दीजिएगा। किसी के लिए गारंटर बनने वाले थे उधार दिलाने के लिए, तो आज ऐसा मत करिएगा। जीवन साथी की भावनाओं का ख्याल रखिए, जीवन साथी के साथ समय व्यतीत करिए। विद्यार्थियों को करियर में आगे बढ़ने का मौका और जरूरत पड़ने पर सहयोग मिलेगा। और प्रेम संबंध के लिए दिन पूरी तरह से कामयाब है। आज का दिन प्रेम के क्षेत्र में बहुत बढ़िया। अपने खान पान पर कंट्रोल रखिए और गणेश जी को जाकर के दूर्वा अर्पित करिए। लकी अंक आपके लिए चार, लकी कलर आपके लिए हल्का लाल है। और बात मीन की कर लेते हैं। मीन राशि के जातकों के लिए आज का दिन बहुत बढ़िया है। हर तरह से अपनी योग्यता का जहां आप फायदा उठाते हुए आगे बढ़ेंगे, वहीं एक छोटी सी कमी आपके साथ भी दिखाई पड़ रही है। जल्दबाजी में कोई कार्य मत करिएगा, उग्र होकर के मत बोलिएगा। धन लाभ का प्रबल संयोग बन रहा है और यह धन लाभ होगा कैसा? आकस्मिक। मान सम्मान समाज में सब कुछ आपको मिलता जाएगा। गोचर कुंडली में देखा जाए तो आपकी राशि पर ही मंगल का संचरण होना, लाभ भाव में गुरु और शनि की युति गजकेसरी योग का प्रभाव, तो वहीं सफल अमल कीर्ति योग का प्रभाव और सूर्य का भाग्य भाव से संबंध जबरदस्त आपके लिए बना हुआ है। किसी की कोई परवाह मत करिए। परवाह मत करने का मतलब कोई आपको पीछे खींच रहा है उनके चक्कर में मत पड़िए, आगे बढ़ते चले जाइए। भविष्य को लेकर के गंभीर हो जाइए और गंभीर होकर के योजना बनाइए। ये समय आपको कुछ देना चाहता है तो आप भी कदम आगे बढ़ा करके लीजिए। जरूरत पड़ने पर आपको दोस्तों से सहयोग मिलेगा। कोई विशेष कार्य जो कि बहुत दिनों से रुका हुआ था बेहद सफलता के साथ पूर्ण होने वाला है। नौकरी पेशा लोगों के लिए दिन बेहद खास, तो वहीं व्यापारियों के लिए धन लाभ के दृष्टिकोण से दिन बहुत बढ़िया है। कहीं भी किसी तरह का निवेश आपके लिए फायदेमंद होगा। यह निवेश आगे चल करके आपको फायदा देगा। बाहर का भोजन नहीं करना। प्रेम संबंध के लिए बहुत बढ़िया है दिन, प्यार का इजहार आप कर सकते हैं। और विद्यार्थियों के लिए भी जबरदस्त बहुत खास है दिन। अगर सरकारी नौकरी के लिए आप प्रयत्नशील हैं और सरकारी नौकरी की तैयारी कर रहे हैं, विशेषकर एसएससी से संबंधित तैयारी आपकी जारी है, तो विशेष सफलता के योग बन रहे हैं। खान पान का ध्यान रखिए और आज गायत्री मंत्र का 11 बार जप कर लीजिएगा। लकी अंक आपके लिए आज 3, लकी कलर आपके लिए आज पीला है। तो प्रिय दर्शकों, ये था मेष से लेकर मीन राशि पर्यंत प्रत्येक राशि के जातकों का पूरे दिन का हाल। अभी के लिए बस इतना ही, इजाजत दीजिए, पुनः मुलाकात होगी, तब तक के लिए नमस्कार।